So what's up students, myself Kushagra and welcome back to your channel jigyasa. So आज की क्लास में जो हमने कल चैप्टर शुरू कर दिया था उसको हम आगे और कंटिन्यू करते हैं। कल हमने चैप्टर शुरू किया था chapter 1 Business Studies का, वो भी क्लास 12 से हमने लिया था। वो था हमारा nature and significance of management. अब हम उस चैप्टर को आगे और स्टडी करते हैं। अब अगर आपको इस चैप्टर को अच्छी तरह से समझना है तो आपको इसकी प्रीवियस वीडियो भी देखनी पड़ेगी, जो कि मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा उस वीडियो का। एंड वीडियो स्टार्ट करने से पहले बस कुछ काम है, कुछ रिचुअल्स है, वो प्लीज यार कंप्लीट कर लेते हैं। सबसे पहले तो इस वीडियो पे लाइक मार दो जो बिल्कुल फ्री है। फिर आपको जिस जिसको भी इसको शेयर करना है शेयर कर दो इस वीडियो को। एंड जितने भी लोग पहली बार देख रहे हैं इस वीडियो को वो सब्सक्राइब करो और उसके साइड में घंटे का आइकन आएगा उसको भी दबा के उसमें नोटिफिकेशन फॉर ऑल कर दो। एंड जितने भी लोग एग्जिस्टिंग सब्सक्राइबर्स हैं प्लीज वो भी एक बार चेक कर लो कि उनका बेल नोटिफिकेशन ऑन है या नहीं है। बस ये कुछ 4-5 रिचुअल्स है जो कि आपको वीडियो के स्टार्ट होने से पहले ही करने हैं। ठीक है, मैं होप करता हूं कि आप सबने ये सारे काम कर दिए होंगे। तो हम आगे बढ़ते हैं, चैप्टर को आगे स्टार्ट करते हैं। So let's begin. तो आज का हमारा पहला टॉपिक है nature of management as science and arts. तो अब हमें ये देखना है कि मैनेजमेंट जो है क्या वो साइंस है क्या वो आर्ट है, क्योंकि इसको लेके एक बहस चलती रहती है एंड आज वंस एंड फॉर ऑल इसको खत्म कर देते हैं इस बहस को। सबसे पहले देखते हैं हम कि मैनेजमेंट एज अ साइंस क्या होता है। तो साइंस एक सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज है जो कि हमें एक्सप्लेन करता है कोई भी जर्नल ट्रुथ या फिर जो जर्नल लॉज है उनको कैसे ऑपरेशन होगी उन लॉज की, तो ये साइंस हमें बताता है। अब साइंस के कुछ बेसिक फीचर्स होते हैं। सबसे पहला फीचर है मेरा सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज। अब साइंस में जितनी भी चीजें इंक्लूड हैं उन सबकी एक सिस्टमैटिक बॉडी होती है नॉलेज की, वो एक सिस्टमैटिक तरीके से ही हमारी नॉलेज आगे स्प्रेड होती है। एंड जितने भी प्रिंसिपल्स हैं मेरे साइंस के अंदर उन सब के ऊपर कॉज एंड इफेक्ट का रिलेशनशिप हमेशा चलता है। सेकंड मेरा फीचर है बेस्ड ऑन एक्सपेरिमेंटेशन। अब जितने भी साइंस के अंदर हम लॉज बनाते हैं, रूल्स बनाते हैं, वो सब कुछ experimentation, trial and tested experimentation के बाद ही होता है। ऐसा नहीं कि मैंने आज सोचा और मैंने अभी इसको बना दिया एज अ साइंस का लॉ, लेकिन उसके ऊपर एक कंटिन्यूअस एक्सपेरिमेंटेशन हुआ है, कंटिन्यूअस एग्जामिनेशन भी हुआ है, तब जाके मैंने उसको बोला है कि हाँ ये एक साइंस, इसको हम एक साइंस कह सकते हैं। एंड लास्ट है मेरा कि यूनिवर्सली एक्सेप्टेबल है। साइंस के जो कंसेप्ट्स हैं वो हर जगह इस अर्थ पे आप कहीं पे भी हो वो हर जगह सेम रहेंगे। अगर हम एग्जांपल लेते हैं कि ग्रेविटी, ग्रेविटी अर्थ के हर एक पॉइंट पे, अगर आप अर्थ के क्रस्ट पे हो तो हर एक पॉइंट पे ग्रेविटी आप पे सेम फोर्स डालेगी, चाहे आप कहीं पे भी हो। अब इन्हीं फीचर्स को साइंस के हम टैली करके देखते हैं मैनेजमेंट के साथ। तो सबसे पहला फीचर था मेरा सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज। तो मैनेजमेंट में भी जैसे साइंस में जैसे कि साइंस में वैसे ही मैनेजमेंट में भी अपनी खुद की थ्योरी बुक्स हैं, थ्योरी नॉलेज है, कंसेप्ट्स हैं, वोकेबलरी है, प्रिंसिपल्स हैं, ऑब्जेक्टिव्स हैं, लॉज हैं, जो कि एक लंबे टाइम के एक्सपेरिमेंटेशन के बाद ही आया है, जिसको डेवलप होने के लिए एक बहुत लंबा टाइम लगा है। तो हम ये कह सकते हैं कि साइंस का जो ये फीचर है सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज, वो मैनेजमेंट में प्रेजेंट है। सेकेंड हमारा फीचर होता है साइंस का, वो है बेस्ड ऑन एक्सपेरिमेंटेशन। अब जैसे कि साइंस में, मैनेजमेंट में भी जो लॉज हैं, जो रूल्स हैं, जो ऑब्जर्वेशंस है, वो एक लंबे पीरियड ऑफ टाइम के बाद डिसाइड की गई है, डेवलप हुई है, एंड उनको एक एक्सपेरिमेंटेशन के बाद ही उनको बनाया गया है। लेकिन जहां पे साइंस किसी एक नेचुरल फोर्स के ऊपर काम करती है, लेकिन जो मैनेजमेंट है वो मेनली ह्यूमन बिहेवियर्स के ऊपर काम करता है। अब ह्यूमन बिहेवियर्स जो होता है या ह्यूमन बीइंग्स जो होते हैं, वो उनका जो बिहेवियर है वो कॉन्स्टेंटली चेंज होता रहता है। तो इस वजह से हम एग्जैक्टली जो आउटकम है वो हर बार प्रेडिक्ट नहीं कर सकते अपने किसी भी एक ऑब्जर्वेशन को लेके। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि मैनेजमेंट जो है वो इस पॉइंट पे आके फुल्ली साइंस से मैच नहीं करता, तो एक इनएग्जैक्ट साइंस भी कह सकते हैं हम मैनेजमेंट को। अब थर्ड एंड फाइनल जो मेरा फीचर है साइंस का वो है यूनिवर्सली एक्सेप्टेबल। अब जो मैनेजमेंट के जो प्रिंसिपल्स है, अनलाइक साइंस, जैसे साइंस के प्रिंसिपल्स हर जगह कॉमन रहते हैं, हर जगह सेम रहते हैं, लेकिन मैनेजमेंट के जो प्रिंसिपल्स है वो डिफरेंट या वो वेरी करते हैं जगह टू जगह पे। अब अगर मैंने एक जगह कोई लॉ यूज किया या कोई एक जगह रूल यूज किया, कोई एक जगह प्रिंसिपल यूज किया किसी एक कंपनी में, तो ऐसा जरूरी नहीं है कि दूसरी कंपनी में भी वही प्रिंसिपल उस प्रॉब्लम के लिए काम करेगा। हो सकता है मुझे दूसरा प्रिंसिपल यूज करना पड़े। तो इस पॉइंट पे भी हम ये कह सकते हैं कि मैनेजमेंट जो है वो कंप्लीट साइंस नहीं है, वो एक इनएग्जैक्ट साइंस है। अब हम Conclusion में ये कह सकते हैं कि जो मैनेजमेंट है वो साइंस तो है लेकिन एग्जैक्ट साइंस नहीं है, क्योंकि जैसे कुछ सब्जेक्ट्स हैं हमारे साइंस के, फिजिक्स एंड केमिस्ट्री, उसमें जो जो चीज़ें अप्लाई होती हैं वो मैनेजमेंट में अप्लाई नहीं होती, हमने ये प्रीवियसली एक्सप्लेन करा। अब सेकंड भी देख लेते हैं हम कि मैनेजमेंट एज आर्ट। अब आर्ट को लेके भी कि कई लोग कहते हैं कि मैनेजमेंट एक आर्ट है, तो अब ये कैसे हो सकता है? तो सबसे पहले हम देखते हैं कि आर्ट क्या होती है। अब आर्ट एक स्किलफुल एंड पर्सनल एप्लीकेशन है अपनी एग्जिस्टिंग स्किल्स का कोई भी एक डिजायर रिजल्ट को अचीव करने के लिए। एंड आर्ट को हम through study, through experimentation, through observation इसको सीख सकते हैं। तो अब आर्ट के भी कुछ बेसिक फीचर्स होते हैं। सबसे पहला फीचर है एग्जिस्टेंस ऑफ थ्योरेटिकल नॉलेज। अब आर्ट के किसी भी सब्जेक्ट में हम बात करें, चाहे म्यूजिक की बात करें, हम डांस की बात करें, हम कैलीग्राफी की बात करें, तो इन सब की एक एग्जिस्टिंग थ्योरेटिकल नॉलेज है हमारे पास। इन सबको हमें अगर पढ़ना है तो हमें उस थ्योरेटिकल नॉलेज को भी पढ़ना पड़ेगा जो कि अवेलेबल है हमारे पास।
सेकंड फीचर है हमारा पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन। अब आर्ट की कुछ थ्योरेटिकल नॉलेज तो है ही है, लेकिन उसको जब हम अप्लाई करते हैं तो वो हम अपने बेसिस पे करते हैं कि अगर मुझे अपने किसी भी एक आर्ट फॉर्म में मैं किसी भी दूसरे आर्ट फॉर्म को मिक्स कर सकता हूँ, वो मेरे ऊपर डिपेंड करता है एज अ आर्टिस्ट। थर्ड है मेरा based on practice and creativity. अब कोई भी आर्टिस्ट जितना ज्यादा प्रैक्टिस करेगा उसकी क्रिएटिविटी उतनी ज्यादा बढ़ती रहेगी, उसकी जो आर्ट को लेके जो उसकी आर्ट है वो उसकी और ज्यादा रिफाइन होती रहेगी। ऑल्दो हमारे आर्ट में थ्योरेटिकल नॉलेज भी है और पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन भी है, लेकिन प्रैक्टिस तो की जरूरत तो होती ही होती है हमेशा, कि हर एक आर्टिस्ट को एक लंबे टाइम तक प्रैक्टिस करनी पड़ती है अपने आर्ट के ऊपर। अब हम देखते हैं कि कैसे ये मैनेजमेंट के साथ क्या लिंक होता है या नहीं होता। तो हम इन तीनों फीचर्स को एक साथ मैनेजमेंट में देखते हैं। सबसे पहला फीचर था मेरा एग्जिस्टेंस ऑफ थ्योरेटिकल नॉलेज। अब मैनेजमेंट को लेकर भी मेरी थ्योरेटिकल नॉलेज की एग्जिस्टेंस है। कई सारे कॉलेजेस है, कई सारे इंस्टीट्यूट्स है, कई सारे यूनिवर्सिटीज हैं जो कि आपको मैनेजमेंट की प्रॉपर नॉलेज प्रोवाइड करते हैं। और आज के टाइम में तो आपको इंटरनेट से भी मैनेजमेंट की बहुत ही अच्छी जानकारी आपको मिल सकती है इजीली। तो पहले पॉइंट पे हम ये कह सकते हैं कि मैनेजमेंट जो है वो आर्ट से थोड़ा बहुत मैच करता है। अब हम सेकंड पॉइंट भी देख लेते हैं, पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन। अब जैसे हमारा आर्ट में था कि जो भी एप्लीकेशन हम करते हैं अपने उस आर्ट फॉर्म का तो वो पर्सनलाइज्ड होता है, वो पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है। वैसे ही मैनेजमेंट का भी है। थ्योरेटिकल नॉलेज मेरे को मिल गई, अब उसको कैसे यूज करना है, कहाँ पे यूज करना है, कितना यूज करना है, ये डिपेंड करता है उस मैनेजर के ऊपर। तो हम इस पॉइंट पे कह सकते हैं कि हाँ, हमारा आर्ट और मैनेजमेंट एक आर्ट का फॉर्म है। थर्ड है मेरा based on creativity and practice. अब जैसे कि आर्ट में प्रैक्टिस और प्रैक्टिस के बाद ही आपकी क्रिएटिविटी बढ़ती है, तो वैसे ही एक मैनेजर के लिए भी वो जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करता रहेगा, जितने ज्यादा वो उस अपनी थ्योरेटिकल नॉलेज को और पर्सनलाइज एप्लीकेशन को लगाएगा अपने काम में, उतना ज्यादा ही उसको बेनिफिट मिलेगा इस चीज से कि, और वो उतना ही ज्यादा क्रिएटिव हो पाएगा और अच्छे अच्छे सोल्यूशंस ला पाएगा अपनी ऑर्गेनाइजेशन के लिए। तो हम इन तीनों पॉइंट्स को स्टडी करने के बाद ये कंक्लूड कर सकते हैं कि हाँ, हमारी मैनेजमेंट जो है वो बहुत हद तक एक आर्ट है। अब हमारा इसी में एक नेक्स्ट टॉपिक आता है कि मैनेजमेंट एज अ प्रोफेशन। अब क्या मैनेजमेंट एक प्रोफेशन हो सकता है हम लोगों के लिए? अब मैनेजमेंट जो है, जैसे कि दूसरे प्रोफेशन हम बात करें, सीए, डॉक्टर्स, लॉयर्स और चार्टेड और आर्किटेक्ट्स, तो क्या इन जैसा मैनेजमेंट होता है? तो इस क्वेश्चन का जवाब देने के लिए हमें प्रोफेशन के कुछ बेसिक फीचर्स को देखना पड़ेगा। तो अब हम कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स देखते हैं हमारे प्रोफेशन के अंदर। सबसे पहला है well defined body of knowledge. अब हर प्रोफेशन की एक well defined body of knowledge होती है, प्रॉपर इसकी बुक्स होती हैं, थ्योरीज होती हैं, इनके एक्सपेरिमेंट्स होते हैं। सेकंड है मेरा रिस्ट्रिक्टेड एंट्री। अब क्योंकि जो प्रोफेशन है वो थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है एज कंपेयर टू दूसरी चीजों के, तो यहाँ पे जो एंट्री है वो थोड़ी रिस्ट्रिक्टेड है। आपको एग्जामिनेशन क्लियर करना पड़ेगा, एक एंट्रेंस एग्जामिनेशन होता है, वो क्लियर करने के बाद अगर आपकी अच्छी रैंक आती है तभी आप उस प्रोफेशन में एंटर हो पाओगे, तो एंट्री रिस्ट्रिक्टेड है। थर्ड है मेरा प्रोफेशनल एसोसिएशन। अब जो तो अब हर एक प्रोफेशन के अपने अपने एसोसिएशंस होते हैं, जैसे कि हमारे लॉयर्स के लिए बार काउंसिल ऑफ इंडिया, हमारे डॉक्टर्स के लिए मेडिकल एसोसिएशन, आर्किटेक्ट्स की अपनी एसोसिएशन होती है, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स की अपनी एसोसिएशन होती है। तो ये ग्रुप्स होते हैं हमारे जहाँ पे कि इन सब लोगों को ज्वाइन होना कंपलसरी होता है। फिर फोर्थ है मेरा एथिकल कोड एंड कंडक्ट्स। अब हर एक प्रोफेशन के कुछ अपने कोड एंड कंडक्ट्स होते हैं, अगर आप उनको वायलेट करोगे तो आपका लाइसेंस भी कैंसिल हो सकता है। एंड फिफ्थ एंड लास्ट है मेरा कि सर्विस मोटिव। अब हर एक प्रोफेशन उसका मेन एम प्रॉफिट अर्न करना नहीं होता, उसका मेन एम होता है इंडिविजुअल्स या फिर कंज्यूमर्स या फिर सिटीजन्स को सर्विस प्रोवाइड करना, और उसके ऊपर वो अपनी फीस लेते हैं उन लोगों से। जैसे कि एक लॉयर का जो काम होता है वो अपने क्लाइंट को जस्टिस प्रोवाइड कराना, एक डॉक्टर का काम होता है अपने क्लाइंट को प्रॉपर हेल्थ देना। तो अब हम देखते हैं कैसे ये मैनेजमेंट के साथ क्या लिंक्ड है या नहीं है। सबसे पहला फीचर था मेरा well defined body of knowledge. अब मैनेजमेंट जैसे कि प्रोफेशन में था वैसे ही मैनेजमेंट में भी हमारी एक well defined body of knowledge होती है। एक प्रेजेंट है हमारे पास कि इसकी बुक्स होती हैं, इसके इंस्टीट्यूशंस हैं, इसकी अपनी थ्योरीज हैं और इसको पढ़ाने का अपना तरीका है। प्रॉपर एक्सपेरिमेंटेशन के साथ ही ये सब पूरा काम होता है। सेकंड था मेरा रिस्ट्रिक्टेड एंट्री। अब अनलाइक प्रोफेशन जहां पे कि एंट्री रिस्ट्रिक्टेड है, मैनेजमेंट में इतनी ज्यादा रिस्ट्रिक्टेड एंट्री नहीं है। अब मैं ये क्यों कह रहा हूं कि उतनी ज्यादा रिस्ट्रिक्टेड एंट्री नहीं है, क्योंकि अगर आपको किसी भी अच्छे एमबीए के इंस्टीट्यूट में जाके अपनी मैनेजमेंट की पढ़ाई करनी है, जैसे हम बात करें Indian Institute of Management IIMs, तो वहां पे आपको एग्जामिनेशन देना पड़ेगा, तो उतनी थोड़ी बहुत रिस्ट्रिक्शन है। लेकिन अगर आपके पास स्किल्स हैं, आपके पास नॉलेज है, आपके पास एक्सपीरियंस है, तो आप किसी भी कंपनी के मैनेजर या मैनेजमेंट लेवल पे जा सकते हो। तो उतनी ज्यादा रिस्ट्रिक्शंस नहीं होती हमारी जैसी कि प्रोफेशन में होती कि आपको प्रोफेशन में तो पहले एग्जाम देना पड़ेगा, एंट्री होगी, फिर उसके बाद भी कंटिन्यूस एग्जाम होंगे, और अगर आप पास हो गए तभी आप उस प्रोफेशन में जा पाओगे। लेकिन एज सच मैनेजमेंट के अंदर कुछ भी नहीं होता ऐसा, क्योंकि अगर आप प्रोफेशन में हो तो आपके पास एक वैलिड डिग्री होनी चाहिए, लेकिन मैनेजमेंट में अगर आप हो तो आपको वैलिड डिग्री की उतनी कोई जरूरत नहीं है। अगर आपके पास डिग्री नहीं भी है तो भी आप एक मैनेजमेंट के पोजीशन पे जा सकते हो, ऐसा कोई आपको रोकेगा नहीं। अगर आपके पास स्किल्स, एक्सपीरियंस और जो भी स्पेशल रिक्वायरमेंट्स होती हैं उस पोजीशन के लिए अगर वो है तो आप इजीली उस पोजीशन पे जा सकते हो। फिर थर्ड है मेरा प्रोफेशनल एसोसिएशंस। अब जैसे कि हमारे प्रोफेशंस की अलग अलग प्रोफेशनल एसोसिएशंस होती हैं, वैसे ही मैनेजमेंट की भी अलग अलग एसोसिएशंस होती हैं हमारी। जैसे एग्जांपल है ऑल इंडिया मैनेजमेंट एसोसिएशन। तो ये एसोसिएशन है मैनेजर्स के लिए, लेकिन इसमें एंटर होना, इसमें पार्ट होना इसका वो कंपलसरी नहीं है किसी भी मैनेजर के लिए। आपकी मर्जी है, अगर आप चाहो तो पार्ट बन सकते हो इसका, एक मेंबर बन सकते हो, अगर आप नहीं चाहो तो नहीं बन सकते, कोई भी आपके ऊपर कोई फोर्स नहीं करेगा। लेकिन प्रोफेशन में आपको उस कमिटी का या उस ग्रुप का मेंबर होना ही पड़ेगा।
फिर फोर्थ है मेरा एथिकल कोड एंड कंडक्ट्स। अब प्रोफेशन में जैसे कुछ एथिकल कोड एंड कंडक्ट्स होते हैं जो कि उनके प्रोफेशन के स्टार्टिंग से उनको बताए जाते हैं, वैसे ही मैनेजमेंट में उतने कोई स्ट्रिक्ट कोड एंड कंडक्ट्स नहीं होते, लेकिन एक एथिक्स को मेंटेन करा जाना चाहिए मैनेजमेंट में भी, क्योंकि प्रोफेशन में भी जो एथिकल कोड एंड कंडक्ट्स है वो उनके जो एसोसिएशंस होती है वो बनाती है। यहाँ पे मैनेजमेंट में भी एसोसिएशन ऐसी कोई कोड ऑफ कंडक्ट्स नहीं बनाती, लेकिन वो बस हर मैनेजर के ऊपर डिपेंड करता है वो कि क्या उसको फॉलो करेगा या नहीं करेगा। एंड फिफ्थ है मेरा सर्विस मोटिव। अब वैसे तो हर मैनेजर का जो मेन एम होता है वो है कि कंपनी कैसे प्रॉफिट्स अर्न करे, लेकिन तब भी उसको ये ध्यान देना चाहिए कि वो सर्विस प्रोवाइड कर सके कंज्यूमर्स को, जैसे कि good quality products reasonable rate पे दे, उसके बाद एडल्ट्रेशन ना करे। सो ये वाला फीचर भी हमारा उतना ज़्यादा फुल्ली मैनेजमेंट के साथ नहीं लिंक होता जो कि प्रोफेशन में था। तो इन Conclusion हम ये कह सकते हैं कि मैनेजमेंट एक प्रोफेशन है, लेकिन एग्जैक्ट या फिर कंप्लीट प्रोफेशन नहीं है, वो एक इनकम्प्लीट प्रोफेशन हम कह सकते हैं मैनेजमेंट को। अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है इस चैप्टर का वो है Coordination, उसके कंसेप्ट्स, उसकी इंपॉर्टेंस क्या क्या होती हैं। पहले हम देखते हैं कि इसका Meaning क्या है। सो Coordination का जो मेन मतलब है वो ये है कि एक प्रोसेस ऑफ एक्टिविटीज होती है जो कि एक मैनेजर परफॉर्म करता है, जिससे कि जितनी भी हमारी कंपनीज के अंदर जितने भी अलग अलग डिपार्टमेंट्स है उन सब की जो एक्टिविटीज है उसको उन सब के बीच में एक सिंक्रोनाइजेशन ला सके, जिससे कि unity of action, harmony and integrity को मेंटेन किया जा सके, बढ़ाया जा सके। अब अगर किसी भी कंपनी में Coordination की कमी होगी तो उस कंपनी में एक बहुत ही गंदा केओस मच जाएगा, क्योंकि कोई भी चीज अपने साथ एक लिंक में नहीं चल रही, क्योंकि जितने भी लोग हैं, जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं, जितने भी इंडिविजुअल्स हैं हमारे जो कंपनी के अंदर काम कर रहे हैं या जो मैनेजमेंट के अंडर काम कर रहे हैं, तो उन सब के बीच में एक इंटर रिलेशनशिप होता है कि हर एक इंसान अपने रिसोर्सेज के लिए, अपनी एक्टिविटीज के लिए, अपनी ड्यूटीज के लिए एक दूसरे के साथ रिलेटेड है और उसको अपने रिसोर्सेज चाहिए होते हैं एक दूसरे से, जिससे कि वो अपने जो डिजायर रिजल्ट्स हैं उनको अचीव कर सके या फिर उनको जो ड्यूटीज दी है वो फुलफिल कर सके उस चीज को। तो जो Coordination है वो एज अ एक बाइंडिंग थ्रेड की तरह हमारा काम करता है, जो कि जितने भी हमारे डिपार्टमेंट्स हैं, जैसे कि sales department, purchase department, production department, finance, marketing department, HR department, इन सब के बीच में इन सबको जोड़ के रखता है, जिससे कि ये सारे मिलके ऑर्गेनाइजेशन की डेवलपमेंट, उसकी ग्रोथ और उसके जो मेन ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स हैं उसको एफिशिएंटली एंड इफेक्टिवली अचीव करने में हेल्प कर सके। अब Coordination में हमारा जो नेक्स्ट आता है वो है कि coordination is a essence of management. अब मैंने ये स्टेटमेंट क्यों बोली? अब Coordination जितनी भी हमारे फंक्शंस है, जितने भी हमारे प्रोसेस है मैनेजमेंट के अंदर, उन सबको एक बाइंड करके रखता है, जोड़ के रखता है अपने साथ में ही। और Coordination ये भी इंश्योर करता है कि जितने भी इंडिविजुअल लोग हैं, जो जिनके अपने इंडिविजुअल गोल्स हैं, अपने पर्सनल गोल्स हैं, वो अचीव हो, वो अचीव तो हो ही जाए एंड उसके अचीव होने की वजह से ऑर्गेनाइजेशनल गोल या फिर ग्रुप गोल भी अचीव हो सके इजीली। तो Coordination का ये इंपॉर्टेंट काम होता है। अब हम देखते हैं कि Coordination जो मैंने पहली लाइन पे कहा कि अलग अलग जितने भी फंक्शंस है, जितने भी प्रोसेसेस है हमारे मैनेजमेंट के, उसके साथ कैसे रिलेटेड होता है Coordination. अब हम देखते हैं इसको एक प्रॉपर स्टेप्स में। सबसे पहले जो Coordination का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाता है हमारे प्लानिंग स्टेज के साथ ही, क्योंकि इस स्टेज में जो टॉप लेवल मैनेजमेंट है वो प्लान बनाती है ऑर्गेनाइजेशन के लिए कि कैसे काम होगा, कैसे काम नहीं होगा। अब सेकंड है मेरा कि अकॉर्डिंग जैसे मैंने अपने प्लान्स बनाए हैं हमारे प्लानिंग स्टेज में, उसके हिसाब से ही मेरा उसके Coordination में ही हमारा ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर बनता है। अब हमारा ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर बन गया, उसके बेसिस पे उसको कोऑर्डिनेट करके हमारे स्टाफिंग का प्रोसेस किया जाता है कि एग्जैक्ट मेरी रिक्वायरमेंट के हिसाब से मैंने लोग हायर किए और उनको उनकी डेजिग्नेटेड रोल बताए उस ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर के अंदर। अब ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर में जो भी प्लान्स बने हैं वो प्रॉपरली परफॉर्म हो रहे हैं, तो उसके लिए मुझे डायरेक्टिंग के प्रोसेस को करना पड़ता है और ये भी Coordination के थ्रू ही होता है जब मैं स्टाफिंग और डायरेक्टिंग के बीच में Coordination देखता हूं। अब जो लास्ट स्टेप है मेरा, वहां पे जब मैं अपने एक्चुअल रिजल्ट्स को अपने स्टैंडर्ड रिजल्ट्स के साथ या फिर प्लान्ड रिजल्ट्स के साथ जब मैं कंपेयर करता हूं, तो उस स्टेप में हम वहां पे भी Coordination आता है कि जब मैं दोनों को कंपेयर करता हूं कि अगर कोई भी डेरिवेटिव या फिर कोई भी डिस्क्रिपेंसी भी आ जाए तो उसको कैसे हटाया जा सके, तो ये भी Coordination के थ्रू ही हमें मिलता है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि जो Coordination है वो फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट का ही एक पार्ट है, लेकिन उससे भी ज्यादा वो Essence of Management की तरह हमारा काम करता है। वो बहुत जरूरी होता है मैनेजमेंट के लिए, क्योंकि अगर Coordination नहीं होगा तो एक केओस सा मच जाएगा, एक भगदड़ हो जाएगी पूरे ऑर्गेनाइजेशन में, और कोई भी अपनी फुल पोटेंसी से या फुल पोटेंशियल दिखा के काम नहीं कर पाएगा कभी भी। अब Coordination के अंदर ही हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है कैरेक्टरिस्टिक्स और फीचर्स ऑफ Coordination. अब सबसे पहला जो फीचर या पहला कैरेक्टरिस्टिक है हमारा वो है कि Coordination इंटीग्रेट्स ग्रुप एफर्ट्स। अब Coordination हेल्प करता है हमारा जितने भी हमारे अनरिलेटेड एंड डाइवर्स इंटरेस्ट है लोगों के उस पूरे ऑर्गेनाइजेशन में, उन सबको एक कॉमन प्लेटफॉर्म देता है कि आपको एक ग्रुप एक्टिविटी की तरह काम करना चाहिए। एंड ये भी फोकस रखता है कि एक कॉमन फोकस प्रोवाइड करता है हर एक इंडिविजुअल को या हर एक अलग अलग डिपार्टमेंट को कि वो लोग एक प्लान टू एक्शन के अकॉर्डिंग ही अपने काम को कर सके, उससे ज्यादा भटके ना वो लोग। सेकेंड है मेरा coordination ensures unity of action. अब जो Coordination है वो यूनिटी ऑफ एक्शन को मेरा इंश्योर करता है। कैसे? क्योंकि Coordination जो है वो एक बाइंडिंग फोर्स की तरह एक्ट करता है। मेरे जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं, जितने भी मेरे लोग हैं जो उस ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं, उन सबके बीच में एक बाइंडिंग फोर्स की तरह एक्ट करता है और उन सबको जोड़ के रखता है एक ही साथ, और एक कॉमन पर्पस या कॉमन गोल प्रोवाइड करता है जिसके लिए हर एक एम्प्लॉय, हर एक डिपार्टमेंट, हर एक इंडिविजुअल काम करता है। अब इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। अगर मेरे प्रोडक्शन डिपार्टमेंट और मार्केटिंग डिपार्टमेंट के बीच में कोई भी Coordination नहीं होगा तो इस पॉइंट में ऑर्गेनाइजेशन को ही नुकसान होगा। अब कैसे, वो देखते हैं। तो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को ये नहीं पता चल पाएगा कि एक्चुअली में कंज्यूमर किन चीजों को डिमांड कर रहा है अपने प्रोडक्ट के अंदर, एंड मार्केटिंग डिपार्टमेंट को ये नहीं पता चल पाएगा कि जो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट ने अपने प्रोडक्ट में बनाया ही क्या है, क्या कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स दिए हैं जिसकी वजह से कि इन फीचर्स को मार्केट किया जा सके आगे। तो दोनों की मेन, तो इस वजह से जो मेन नुकसान होगा वो होगा ऑर्गेनाइजेशन का, उसकी ही सेल्स नहीं बढ़ पाएंगी। हमारा थर्ड जो फीचर है वो है coordination is a continuous process. अब Coordination ऐसा नहीं कि आपने एक बार कर दिया और हो गया, ये आपको फिर करने की जरूरत ही नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। Coordination को मुझे हर समय करते ही रहना पड़ेगा। ये हर एक स्टेज में इंक्लूड होता है, हर एक स्टेप में इंक्लूड होता है, और जैसे ही मेरा एक स्टेज या एक पूरा प्रोसेस या एक फंक्शन खत्म हो जाता है, उसके बाद फिर नेक्स्ट फंक्शन में भी वो काम आता है, फिर नेक्स्ट फंक्शन में काम आता है, क्योंकि ये एक बाइंडिंग फोर्स की तरह मेरा काम करता है और मेरे हर फंक्शंस को एक साथ जोड़ के रखने का ये काम करता है। मेरा फोर्थ फीचर है Coordination is all pervasive, कि ये हर जगह काम होती है, इसकी हर जगह जरूरत है। अनलाइक अगर मैं बात करूं कि बिजनेस को छोड़ के, अगर मैं बिजनेस वर्ल्ड को छोड़ दूं या मैनेजमेंट वर्ल्ड को भी छोड़ दूं, तो रियल लाइफ में भी मेरे को Coordination की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। इवेंचुअली हम अपने बॉडी के अंदर भी हमें Coordination चाहिए कि अगर मैं रास्ते पे चल रहा हूं तो मेरी आंखों का, मेरे बॉडी का, मेरे ब्रेन का और मेरे लेग्स का ये Coordination होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ऐसा अगर नहीं होगा तो अचानक कोई गाड़ी तेजी से आई मेरे सामने से तो मैं उससे बचा नहीं पाऊंगा मैं खुद को। अगर Coordination होगा तो मैं इजीली बचा पाऊंगा। अब जो मेरा फिफ्थ फीचर है वो है coordination is responsibility of all managers. अब मेरे जितने भी मैनेजर्स हैं मेरी कंपनी के अंदर, क्योंकि मेरे मेनली तीन टाइप के मैनेजर्स होते हैं, top level, middle level, lower level. अब Coordination हर एक मैनेजर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अब हम देखते हैं कि हर लेवल की कैसे रिस्पॉन्सिबिलिटी है। सबसे पहले अगर हम बात करें टॉप लेवल मैनेजर्स की, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो अपने सबॉर्डिनेट्स के साथ जो भी उनके गोल्स है, जो भी उनका विजन है, उसको प्रॉपरली समझा सके अपने सबॉर्डिनेट्स को और वो इंफॉर्मेशन ड्यूली आगे ट्रांसफर हो सके। फिर जो मिडिल लेवल है उसकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो एक लिंक क्रिएट कर सके विद फर्स्ट लाइन मैनेजर्स और टॉप लेवल मैनेजर्स के साथ, एक वो लिंक क्रिएट कर सके और वो जो भी इंफॉर्मेशन ऊपर से आई है उसको वो ड्यूली अपने फ्रंट लाइन मैनेजर्स तक पहुंचा सके। फिर हम बात करेंगे लोअर लेवल या फिर सुपरवाइजरी लेवल ऑफ मैनेजमेंट की या मैनेजर्स की, तो उनकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जो भी ऊपर से गोल्स आए हैं या डिपार्टमेंटल गोल्स है या फिर ऑर्गेनाइजेशनल गोल है, वो खुद समझ के फिर जो एक्चुअल वर्कर्स है, जो एक्चुअल वर्कफोर्स है, उस तक उन ऑब्जेक्टिव्स को पहुंचा सके, उनकी ड्यूटीज असाइन करे, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज असाइन करे और ये भी चेक करे कि काम प्रॉपर स्मूथ फंक्शनिंग में हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो ये कुछ अलग अलग मैनेजर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटीज हमने देखी।
अब मेरा सिक्स्थ जो कैरेक्टरिस्टिक या फीचर है वो है coordination is a deliberate function. अब जो मैनेजर है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो जितने भी कॉन्शियस एफर्ट्स हैं हमारी ऑर्गेनाइजेशन के उनको एक डेलिबरेट मैनर में जोड़ के रखे। अब जितने भी लोग हैं अगर वो विलिंगली कोऑपरेट कर रहे हैं बिजनेस के गोल के साथ, तो वो उस विलिंग स्पिरिट को जोड़ने के लिए Coordination की जरूरत होती है। अब एक बहुत फेमस लाइन है कि कोऑपरेशन बिना Coordination के हमारा वेस्टेज ऑफ एफर्ट्स होते हैं एंड Coordination बिना कोऑपरेशन के हमारे डिससेटिस्फैक्शन डालते हैं जितने भी एम्प्लॉयज हैं उनके दिमाग में। अब जो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा Coordination के अंदर वो है कि needs and importance of coordination. अब Coordination मेरा करना क्यों जरूरी है या क्या इसकी जरूरत है, क्यों हम करते हैं Coordination को। सबसे पहला है मेरा Growth in Size. अब कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अगर ग्रो कर रही है साइज में तो ऑटोमेटिकली इवेंचुअली इसका मतलब है कि उसके जो एम्प्लॉयज है वो भी बढ़ रहे हैं। अब जैसे जैसे एम्प्लॉयज बढ़ते रहेंगे और हर एक एम्प्लॉय के अपने कुछ पर्सनल मोटिव्स या फिर कुछ इंडिविजुअल ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, और अगर वो अचीव ना हो पाए तो वो एम्प्लॉय डिससेटिस्फाइड रहता है उस कंपनी के साथ और हो सकता है कि कुछ टाइम बाद कंपनी को छोड़ के चला जाए। और अपने ऑर्गेनाइजेशन के भी कुछ अपने ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स होते हैं, ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, जिसको कि पूरा करना बहुत जरूरी है। तो हर एक मैनेजर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो एक हार्मनी मेंटेन कर सके individual goals and organisational goals के बीच में, और ये तभी मेंटेन की जा सकती है जब मैनेजमेंट में Coordination की एक अबंडेंट अमाउंट में इन्वॉल्वमेंट होगी। अब सेकंड मेरा नीड है Functional Differentiation. अब एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अलग अलग खुद के सेपरेट डिपार्टमेंट्स होते हैं, जैसे कि हमारा finance department, sales department, marketing department, HR department, production department, purchase department. तो ये सब अलग अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं हमारे। अब इन सब के बीच में भी एक Coordination या फिर एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। अगर उसकी कमी होगी तो नुकसान हो सकता है कंपनी। तो हर डिपार्टमेंट के अपने खुद के गोल्स, ऑब्जेक्टिव्स एंड स्ट्रैटेजीज होती हैं, एंड इस रीजन के वजह से ही कॉन्फ्लिक्ट्स का अराइजमेंट होना बहुत ही कॉमन होता है। अब जैसे कि मार्केटिंग डिपार्टमेंट ने यह सोचा कि अगर उसको 10% की सेल बढ़ानी है तो उसने डिस्काउंट देना स्टार्ट कर दिया, लेकिन फाइनेंस डिपार्टमेंट ने इस डिसीजन पे कहा कि जो डिस्काउंट अगर हम देंगे तो रेवेन्यू में डिक्रीज होगा या फिर लॉस इन रेवेन्यू होगा। तो इस रीजन की वजह से कॉन्फ्लिक्ट दोनों के बीच में आएंगे एंड ये तभी अराइज हुआ कॉन्फ्लिक्ट जब एक Coordination की कमी थी मैनेजमेंट के अंदर। अब क्योंकि हमारे जितने भी लोग हैं, जितने भी इंडिविजुअल्स हैं, जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं, वो एक दूसरे के साथ इंटर रिलेटेड है एंड उनको इंटर रिलेशन में रह के ही अपने सारे काम को आगे करना पड़ेगा। तो इसके लिए Coordination का होना बहुत जरूरी होता है हमारी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। अब जो एक्टिविटीज है हमारी अलग अलग डिपार्टमेंट्स की, उन सब का भी एक कॉमन गोल के तरफ चलना बहुत ज़रूरी है। एंड जब ये सारी एक्टिविटीज़ अलग अलग डिपार्टमेंट्स की जब एक कॉमन गोल की तरफ इंटीग्रेटेड मैनर में चलेंगी, एक साथ जुड़ के चलेंगी, यूनिटी ऑफ एक्शन मेंटेन रहेगा यहाँ पे, तो ऑर्गेनाइजेशन में कॉन्फ्लिक्ट्स कम होंगे। एंड ये कॉन्फ्लिक्ट्स तभी कम हो पाएंगे जब Coordination का बहुत ज़्यादा हमारे पास Coordination या मैनेजमेंट में बहुत ज़्यादा Coordination है। अब मेरा जो थर्ड नीड है वो है स्पेशलिस्ट या Specialisation. अब जितनी भी मॉडर्न ऑर्गेनाइजेशन है जहाँ पे हाई डिग्री ऑफ टेक्नोलॉजी का यूज होता है, तो वहां पे हमें स्पेशलिस्ट की जरूरत पड़ती है जो कि किसी एक एक्टिविटी को बहुत अच्छी तरह से परफॉर्म कर सके, और वो वही एक्टिविटीज होती है जो कि बहुत ज्यादा ट्रिकी या फिर कॉम्प्लेक्स होती हैं। तो इससे एक प्रॉब्लम अराइज हो जाती है एक ऑर्गेनाइजेशन में कि जितने भी लोग हैं, जितने भी स्पेशलिस्ट हैं, वो समझते हैं कि हमें सबसे ज्यादा नॉलेज है, हमसे ज्यादा नॉलेज किसी के पास नहीं है, तो वो किसी से भी कभी भी डिस्कस नहीं करते किसी भी जजमेंट पे, किसी भी ऑब्जेक्टिव पे, किसी भी काम को करने से पहले। तो अब जब वो किसी से नहीं बात करते, किसी से कंसल्ट नहीं करते, तो ये कॉन्फ्लिक्ट राइज करता है मेरा between the specialist and the other employees, कि जो अदर एम्प्लॉयज है उनको लगता है कि भैया स्पेशलिस्ट को ही ज्यादा फेवर मिल रहा है, तो वो फिर स्पेशलिस्ट को उससे नफरत करना शुरू कर देते हैं। एंड इस नफरत की वजह से जो मेन हैम्पर होता है वो होता है ऑर्गेनाइजेशनल गोल। तो वो कॉन्फ्लिक्ट को कम करने के लिए मेरे Coordination की बहुत ज्यादा जरूरत होती है मेरे ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। तो यहाँ पे हमारा chapter 1 of business studies class 12 का जो है nature and significance of management वो खत्म होता है। एंड जो टॉपिक्स हमने आज डिस्कस किए वो थे हमारे, सबसे पहला nature of management, management as a science, management as a art, management as a profession. फिर हमने Coordination के बारे में पढ़ा, Coordination की Meaning, Coordination के एसेंस की, Coordination का एसेंस होता है मैनेजमेंट के अंदर, फिर Coordination के हमारे कैरेक्टरिस्टिक्स, एंड लास्ट में हमने पढ़ा Coordination की नीड और इंपॉर्टेंस क्यों है हमारे लिए एज अ ऑर्गेनाइजेशन के लिए, इसकी नीड क्यों है। तो अगर इस चैप्टर में या इस वीडियो में या फिर इसकी जो प्रीवियस वीडियो है जो कि डिस्क्रिप्शन में जिसका लिंक है, अगर इन दोनों वीडियो में आपको कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन खुला है, उसमें अपने कमेंट्स लिखो, डाउट पूछो। एंड अगर कोई वीडियो सजेशन है, किसी दूसरे चैप्टर पे आपको वीडियो चाहिए तो वो भी नीचे लिख के दो, मैं ट्राई करूंगा कि उस चैप्टर पे मैं वीडियो बना सकूं, फिर उस टॉपिक पे मैं वीडियो बना सकूं। अगर आपने वीडियो यहाँ तक एंड तक देख ही ली है तो एक और बार सुन लो यार, एक और बार रिचुअल को देख लो कि अगर आपने पहले रिचुअल को फॉलो नहीं किया तो अब कर लेना कि वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो। जितने भी लोग पहली बार देख रहे हैं वो प्लीज सब्सक्राइब कर दो, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दो। एंड जो पहले से भी सब्सक्राइब्ड है वो लोग भी चेक कर लो कि उनका बेल नोटिफिकेशन ऑन है या नहीं है, अगर नहीं है तो उसको भी ऑन कर दो। एंड वीडियो एंड करने से पहले stay safe, stay healthy, stay learning and stay at home. And always remember guys, you can achieve anything you want if you put your time and effort to that thing only. Thanks for watching guys. Goodbye.